दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे हम अपने पीएफ अकाउंट का balance check कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले हमारे पास पीएफ अकाउंट का uan नंबर यानी यूनिवर्सल अकाउंट नंबर होना चाहिए और उसका password होना चाहिए। इसके बाद हमें EPFO की साइट पर जाना होगा। दोस्तों, पीएफ का अकाउंट चेक करने के लिए हमें सर्च बॉक्स में पीएफ लिख के सर्च कर देना है। यहाँ पर हमें EPFO member passbook वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद हमारे सामने एक नया पेज ओपन होगा। यहाँ पर हमें uan नंबर यानी यूनिवर्सल अकाउंट नंबर डाल देना है और नीचे password एंटर कर देना है। इसके बाद यहाँ पर हमें जो नंबर दिख रहा है उनको जोड़ के यहाँ पर लिख देना है, उनको सम करके यहाँ पर लिख देना है। उसके बाद हमें login वाले बटन पे क्लिक करना है। चलिए दोस्तों, मैं अपना डिटेल्स एंटर कर देता हूँ। इसके बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक नया पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमें member ID में अपना आईडी सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर हमारे पास कुछ इस प्रकार के तीन ऑप्शन आ जाएंगे। न्यू वाली पासबुक पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर हमसे हमारा ईयर सेलेक्ट करने को बोलेगा और नीचे हम यहाँ पर अपना टोटल balance देख सकते हैं। यहाँ पर नीचे हमें स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं वो इस प्रकार से है। दोस्तों, आपका टोटल अमाउंट इन तीनों को टोटल करने के बाद जो अमाउंट आएगा वो आपके पीएफ अकाउंट में अवेलेबल अमाउंट होगा। दोस्तों, कुछ इसी प्रकार से आप भी अपने पीएफ अकाउंट का balance check कर सकते हैं। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, इस वीडियो से रिलेटेड आपका कोई भी क्वेरी, कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर पूछें। Thank you so much for watching.